मेरे धूने को आज खंडित कर दिया गया, जूते चप्पल लेके बैठे उस धूने पे। जिस बूढ़ी गाय की मैंने पैरों तक की मालिश करी, आज वो मेरी बूढ़ी गाय न जाने कहाँ धक्के खाती होगी। उल्टे सीधे आरोप मेरे ऊपर, या फिर मुझे सामने से गोली मार दो बस, क्योंकि जीवित रहूंगी तो मैं लड़ूंगी, लास्ट तक लड़ूंगी। आपके बुलडोजर अपने पास रखिए, आप मदद कर सकते हैं तो जीते जी करिए, अदरवाइज रहने दीजिए। क्या बजरंगबली के सामने वैश्याई नचा के आपकी दबंगई सिद्ध होती है? SIT गठित करवा के स्टेट क्राइम से इसकी जांच चाहती हूँ और इसके लिए आज मैं यहाँ पे आई हूँ। क्योंकि वहाँ का प्रशासन जो अपराधी का साथ दे रहा है और नेता तो पहले ही इन्वॉल्व है। भगवाधारी होने के बाद आज मंदिर की मर्यादा बचाने में हम असमर्थ हैं। मंदिर पे वैश्याएं नचाई जा रही है, इसमें चर्चा ही नहीं हो रही क्योंकि उसमें मुसलमान नहीं है सामने। जिस धर्म की बात करके बीजेपी पार्टी सत्ता में आई है, उस धर्म के साथ आज के समय में क्या हो रहा है, क्या ये संज्ञान लेने का विषय नहीं है?
में आए। हाँ। बजरंग बली के सामने वेश्या नाच हो गया, लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। आपने कंप्लेन किया, क्या कुछ हुआ?
कि मुझे धमकी दे रहे थे लगातार कि अब मंदिर में आओगी तो हम तुम्हें मतलब कि जो अब नहीं हो पाया वो अब होगा।
किसने हमला कराया था?
राजू चौहान जो जिला उपाध्यक्ष है युवा मोर्चा से बीजेपी का, हवन कुंड पे बैठा है जूते चप्पल लेके, अश्लील वैश्या जो नाच हो रहा है उसको देख रहा है, मतलब मनोरंजन है उसके लिए।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. देश में MODI की सरकार है जो कि एक भगवा रंग और पूजा पाठ को लेकर, हिंदू राष्ट्र को लेकर तमाम तरह के जोश हैं और क्रांति चलाई जाती है। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार है जो खुद एक भगवाधारी हैं और कट्टर हिंदू माने जाते हैं, लेकिन उन्हीं के राज्य में जब साधु संत सुरक्षित ना हो और साधु संत को असुरक्षित करने वाले भी कोई और नहीं बीजेपी के सांसद, विधायक और नेता हों, तो फिर कोई कहाँ जाए और किससे गुहार लगाए, किससे सुरक्षा की मांग करे। आज हमारे साथ मौजूद हैं साध्वी पूजा ठाकुर, जिनके साथ किसी और ने नहीं, बीजेपी के नेताओं ने ही जिनको प्रताड़ित किया है। इनसे बात करेंगे और इनसे जानेंगे कि आज ये JANTAR MANTAR पर क्यों आई है और इनकी मांगे क्या है, इनके साथ क्या कुछ हुआ है।
मैं साध्वी पूजा ठाकुर, मुख्य महंत लाल देवता मंदिर, जिला कासगंज से। और जो मेरी मांगे हैं, कोई विशेष ऐसा नहीं है कि मैं अपने लिए किसी अधिकार के लिए बात करने आई हूँ, कुछ मांगने आई हूँ। मेरी मांग केवल इतनी है, जिस धर्म की बात करके बीजेपी पार्टी सत्ता में आई है, उस धर्म के साथ आज के समय में क्या हो रहा है, क्या ये संज्ञान लेने का विषय नहीं है?
सत्ता में आई। हाँ।
आपका ही एक नेता बजरंगबली के सामने वैश्याएं नचाता है और कार्रवाई मेरे द्वारा कार्रवाई करने पर मेरे ऊपर जानलेवा हमला होता है, मेरे अपहरण की कोशिश करी जाती है और पूरा मामला संज्ञान में है और उसके बाद कार्रवाई नहीं हो रही है।
बजरंग बली के सामने वेश्या नाच हो गया लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। आपने कंप्लेन किया, क्या कुछ हुआ आपके साथ?
मैं शुरू से ही कंप्लेंट कर रही हूँ। 14 तारीख का ये मामला है, 15 तारीख को मतलब कि पूरा संज्ञान में मामला मैंने दिया, इसकी लिखित तहरीर दी, लेकिन कार्रवाई के नाम पे केवल मुझे पहले स्टार्टिंग में तो डराया धमकाया गया लोकल लोगों के द्वारा, पुलिस प्रशासन के द्वारा, लेकिन जब मैं उनके दबाव में किसी तरीके से नहीं आई और मैं लखनऊ चली गई इस कार्रवाई के लिए कि मैं यहाँ से कार्रवाई नहीं हो रही तो मैं लखनऊ कराऊंगी, तो लखनऊ जाने के बाद भी कार्रवाई नहीं हुई।
हाँ।
18 तारीख को जब मैंने आत्मदाह करने के मतलब अपने आप को ख़त्म ही कर लेने की, क्योंकि मुझे धमकी दे रहे थे लगातार कि अब मंदिर में आओगी तो हम तुम्हें मतलब कि जो अब नहीं हो पाया वो अब होगा, और उसकी रिकॉर्डिंग मैं आपको सुना सकती हूँ, मेरे पास वॉइस रिकॉर्डिंग है।
आपने कंप्लेन कहाँ दर्ज कराई, किसने क्या कुछ कहा, वो सब डिटेल में बताइए।
सबसे पहले मैंने लिखित तहरीर थाने में दी थी और थाने से लौटते वक्त मेरे ऊपर हमला हुआ था, जो मैं बता रही हूँ कि
हाँ। किसने हमला कराया था?
राजू चौहान जो जिला उपाध्यक्ष है युवा मोर्चा से बीजेपी का, जब हमला
क्या कैसे क्या हमला कराया था, क्या कैसे किया था?
हुआ था उस समय तक मुझे ये नहीं पता था कि ये बीजेपी का नेता है। मैं ये जान रही थी जिस परिवार से मेरी लड़ाई है ये उसी के परिवार का कोई सदस्य है।
हाँ।
अगले दिन जब मेरी घेराबंदी करी गई है वहाँ पे अपनी भीड़ के द्वारा, तब मुझे पता लगा कि ये बीजेपी का नेता है और बीजेपी का कोई पदाधिकारी है। और कार्रवाई यही है कि स्टार्टिंग से ही मैं संज्ञान में लाने की कोशिश कर रही हूँ मामला कि भाई किसी तरीके से इसको रोको, अधर्म को रोको। तब तक जब स्टार्टिंग वाली जो मैं बात बोल रही हूँ, मार्च तक मतलब मेरे कमरे का ना तो ताला तोड़ा गया था और ना ही मेरे सामान की लूटपाट करी गई थी, क्योंकि वहाँ का प्रशासन जो अपराधी का साथ दे रहा है और नेता तो पहले ही इन्वॉल्व है। तो अब उनका इतना मतलब हिम्मत बढ़ी है उन लोगों की, मेरा कमरे का ताला तोड़ के मेरा सामान वामान भी सब निकाल लिया, जो कैमरे लगा रखे थे वो कैमरे भी तोड़ दिए गए और उन सब के लिखित सबूत आपके पास मैंने ये रखे हुए हैं।
यहाँ पर कैमरामैन को दिखाऊंगी कि तमाम तरह के कागज़ यहाँ पे पड़े हैं, जो कंप्लेंट्स की FIR जो कराई वो है, और भी कई सारी सबूत जो दिखाया जा रहा है, ये तमाम तरह के सारे सबूत हैं जो कि पुलिस कंप्लेन और ये विधायक के खिलाफ कंप्लेन की गई, जो सारे तमाम तरह के सबूत दिखाए जा रहे हैं। ये कितने सारे कागज़ पड़े हैं आप देख पा रहे होंगे। आप लखनऊ, आप बता रही कि लखनऊ भी गई थी, वहाँ पर क्या कुछ हुआ, आपने क्या कंप्लेन दी, किसी से, किसी से मुलाकात हुई आपकी?
मैं नेताओं का नाम नहीं लेना चाहूँगी जिससे मैं मिली हूँ, सीधी सी बात है।
जी।
उनका वही वाली बात है कि हमारा जिनसे संपर्क होता है हम उनके पास जाते हैं कि भाई हमारी कार्रवाई करो, लेकिन वही है कि हम बात केवल प्रशासनिक अधिकारियों की करेंगे। मैं व्यक्तिगत तौर पे एक जिला कासगंज के एसपी से मिली थी, गौरव दीक्षित से, तो उनका कहना यह था कि पूरे समाज में ही बुराइयां फैली हुई हैं, तो आप किस किस से लड़ोगे, कहाँ कहाँ की आपकी बुराइयां दूर करोगे।
ये क्या बात हुई कि अगर समाज में बुराई फैली है तो तुम ही साइड हो जाओ? क्या महिलाओं को सुरक्षा की जरूरत नहीं है?
तो यही मेरा प्रश्न है कि मुझे एसपी द्वारा, मतलब कि उनके स्वयं के शब्द ये थे गौरव दीक्षित के कि आप कहाँ कहाँ की बुराइयां दूर करोगे, अगर आपको जम रहा है तो आप मंदिर पर रहो, अदरवाइज नहीं तो मंदिर छोड़ दो, ये मंदिर छोड़ दो।
दूसरा मंदिर चले जाओ, छोड़ दो।
तो मुझे दुख इसी बात का है कि जिस पुलिस प्रशासन से मैं मदद मांग रही थी अपने लिए, अश्लील नाच गाने को रोकने के लिए, मेरी सुरक्षा के लिए, वो मेरी मदद करने में तो असमर्थता दिखा रहा था, और वही पुलिस प्रशासन हवन कुंड पे बैठा है जूते चप्पल लेके, अश्लील वैश्या जो नाच हो रहा है उसको देख रहा है। मतलब मनोरंजन है उसके लिए, एक मनोरंजन करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन आप वो मनोरंजन मंदिर पे कर रहे हो, ये गलत बात है। तो मेरी लड़ाई कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, मुझे कुछ चाहिए नहीं सरकार से या प्रशासन से, मुझे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन जो मंदिर की मर्यादा भंग करी गई है उसको तो दंड दो कम से कम।
साफ तौर पर योगी सरकार से ये मांग है कि आप ही के राज्य में आप हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं, आप हिंदुओं को सुरक्षा देने की मांग कर रहे हैं, लेकिन आप ही के राज्य में मंदिर पर नाच करवाया जा रहा है, वैश्या नाच करवाया जा रहा है। और जो आप पुलिस प्रशासन की बातें करते हैं कि आपके राज्य में तो राम राज्य है, सुरक्षा है, महिलाओं की सुरक्षा है, तो योगी जी नोट कर लीजिए, ना तो आपके राज्य में महिलाओं को सुरक्षा मिल रही है, ना ही मंदिर सुरक्षित है, और आप ही के नेताओं ने ये सारा कांड किया हुआ है।
देखिए, एक अभी जो आप बातचीत कर रहे थे तो मैंने भी सुना कि देखो ज्योति मौर्य वाले केस को खूब सुन रहे हैं, उन पे देखो कार्रवाई भी हो रही है, एक्शन भी लिए जा रहे हैं, जो कि हमसे बाद में अभी थोड़े दिन पहले की का मामला है ये। अभी एक महिला कह रहे हैं पाकिस्तान से आई है, उसके बारे में भी खूब चर्चा हो रही है। मंदिर पे वैश्याएं नचाई जा रही है, इसमें चर्चा ही नहीं हो रही क्योंकि उसमें मुसलमान नहीं है सामने। इसका मतलब यही है ना, यदि मुसलमान, हाँ मुझे अब यही लग रहा है क्योंकि हम वही अंधभक्त हैं, हम वही लोग हैं जिनको अंधभक्त की संज्ञा में रखा जाता है।
मुसलमान होता तो तूल पकड़ लेती बात को।
हम वो इंसान है जिन्होंने 12 साल बीजेपी के लिए काम करा, ऑन रिकॉर्ड है ये चीजें।
हाँ,
और सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि भगवा धारण करने के बाद, भगवाधारी होने के बाद आज मंदिर की मर्यादा बचाने में हम असमर्थ हैं, क्योंकि अपराधी, नेता और पुलिस आज एक ही पक्ष में बैठा है। मैं सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ आपके माध्यम से, एक मुझे वो दरवाजा बताइए, एक वो दर बताइए जहां मैं अपना जाके सर पटकूं और न्याय मांगूं उस जगह जाके।
MODI जी तो लगातार वादे करते हैं कि इनकी पुलिस जो प्रशासन है वो महिलाओं को सुरक्षा दे रही है, वो महिलाओं के लिए काम कर रहे हैं, तो फिर आखिर उन्हीं के नेता किसके संरक्षण में इतना हिम्मत भरा काम कर जा रहे हैं?
यही प्रश्न का विषय है और मैं आपको दिखा देती हूँ, मेरे पास लेटर है ये। मेरी जो मांगे हैं वो यही है कि मंदिर पर अश्लील नाच गाना कराने की हैसियत राजू चौहान की नहीं है।
जी।
सीधी सी बात है, बैकफुट पे कोई बड़ा नेता मंत्री उसकी मदद कर रहा है, अगर वो अपने ही दम पे कर रहा है तो वो क्लियर करे कि ऐसी कहाँ से उसे मदद मिल रही है जो मंदिर पे अश्लील नाच गाना वो करा सके। सीधी सी बात है, अगर मंदिर पे अश्लील नाच गाने होते हैं तो गोरखपुर मठ पे भी होने चाहिए।
हमारे ही मंदिरों पे क्यों? और रही बात मेरे रहने ना रहने की, तो मेरा अनिश्चितकालीन माँ बगलामुखी यज्ञ चल रहा था, उस यज्ञ को रोक के वो अश्लील नाच गाना कराया गया 2 दिन के आनंद के लिए। मतलब मेरी 2.5 साल की तपस्या, आप शायद उस दर्द को नहीं समझेंगे, एक साधक समझेगा उस दर्द को कि 2.5 साल धूने पे बैठना। जब आप 2-2 रजाइयों में लेटे थे, मैं उस धूने पे बैठती थी। जब आप गर्मी में तपते थे, एसी और पंखे ढूंढते थे, मैं उस धूने में तपती थी। मेरे धूने को आज खंडित कर दिया गया, जूते चप्पल लेके बैठे उस धूने पे। जिस बूढ़ी गाय की मैंने पैरों तक की मालिश करी, आज वो मेरी बूढ़ी गाय न जाने कहाँ धक्के खाती होगी। उल्टे सीधे आरोप मेरे ऊपर। मैं गलत कर रही थी इसलिए मैंने कैमरे लगाए थे, और वो सही कर रहे थे इसलिए उन्होंने कैमरों को तोड़ दिया। मैं केवल SIT गठित करवा के स्टेट क्राइम की जांच चाहती हूँ और इसके लिए आज मैं यहाँ पे आई हूँ। 6 जून को लखनऊ प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उस बात का कोई रिजल्ट नहीं है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद यदि आपके संज्ञान में मामला नहीं है तो आप बताओ कौन सी गारंटी आप दे रहे हो महिलाओं की सुरक्षा करने की? और यदि आपके संज्ञान में मामला है फिर आप कार्रवाई ना करने का मुझे कारण बताओ। केवल 2 प्रश्नों के मुझे उत्तर चाहिए। क्या बजरंगबली के सामने वैश्याई नचा के आपकी दबंगई सिद्ध होती है? आपके पास केवल 2 ही ऑप्शन है, या तो आप पब्लिकली आके माफी मांगो, मैंने गलती करी और मुझे साथ सम्मान मेरे मंदिर पे स्थापित करो, या फिर मुझे सामने से गोली मार दो बस। क्योंकि जीवित रहूंगी तो मैं लड़ूंगी, लास्ट तक लड़ूंगी, चाहे मुझे इसके लिए किसी के भी खिलाफ जाना पड़े, किसी के से मतलब किसी के भी खिलाफ जाना पड़े।
साफ तौर पर आप आंसू देख पा रहे होंगे कैसे एक महिला, एक साध्वी जो कि मठ की रक्षक है, मठ में पूजा पाठ करती है, उस महिला के आंसू आप देख पा रहे हैं। जो योगी जी दावे करते हैं कि महिला सुरक्षित है, हम तो हिंदुओं को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं, वही ये हिंदू है और साधारण हिंदू नहीं, ये साध्वी है, पूजा पाठ करती है, साधक हैं। इनके आंसू निकल गए क्योंकि ये तपस्या कर रही थी, लेकिन इनकी तपस्या को भंग कर दिया गया और नाच करवाया गया वहाँ पे। मैम, आप बता रही थी कि वहाँ पे कुछ लड़कियाँ बुलाए जाते हैं, नशे किए जाते हैं, आप वहाँ पे कैसे रह पा रही हैं?
यही सबसे बड़ा दुख की बात है कि देखिए, आप देखा होगा, आपने हिंदू संगठनों की बातें सुनी होंगी, या फिर आपने जो बीजेपी के जो बड़े बड़े नेता हैं, जो हिंदुत्व के चेहरे हैं, जो वो क्या बात करते हैं कि धर्म के लिए काम करिए, सनातन के लिए काम करिए, यदि कोई सनातन पे चोट करता है तो आप उसको दंड दीजिए। और हम जैसे सरफिरे हिंदू जब इस चीज के लिए निकल पड़ते हैं, हमने गजवाए हिंद पढ़ा है, हमने उस 1900, आपने जम्मू कश्मीर फाइल सब देखी है, हमने जम्मू कश्मीर में जो 1990 में हुआ वो पहले देखा था, इसलिए हमने धर्म के लिए अपने घर परिवार को त्यागा और हमने ये कदम उठाए। जब आपके कथनी कथनी सुन के जब कोई हम जैसे सन की हिंदू घर से निकल पड़ते हैं धर्म के लिए काम करने के लिए, सनातन के लिए काम करने के लिए, तो हमारे साथ ये होता है। मैं जिंदा केवल इसलिए हूँ क्योंकि मैंने थोड़ी समझदारी से काम किया। यदि उस समय मैं ना निकलती तो मेरे साथ वही होता जो पालघर में संतों के साथ हुआ था। उसके बाद क्या था, आप कैंडल मार्च निकालते, आप शोक सभाएं करते, या फिर आप निंदा करते। नहीं चाहिए भैया आपकी निंदा, आपको करना है आप कार्रवाई करिए, आपके बुलडोजर अपने पास रखिए, आप मदद कर सकते हैं तो जीते जी करिए, अदरवाइज रहने दीजिए।
साफ तौर पर एक महिला की मांग है कि मदद कीजिए, नहीं तो रहने दीजिए, या तो हमें न्याय दीजिए, नहीं तो गोली मार दीजिए। क्योंकि अब जो है आपने कहा धर्म की रक्षा करने के लिए निकलिए, ये निकल पड़े, लेकिन अब यही असुरक्षित हैं तो ये कहाँ जाए, किससे गुहार लगाएं, क्या कुछ करें, ये आपको सुनना है। साफ तौर पर सरकार को सुरक्षा देनी है। कैमरामैन आशीष के साथ मैं ब्यूटी गिरी, जन।